नमश्कार में दिती फॉजर आप देख रहे हमारे साथ हमारा हेल्थ सेग्मेंट सेहत नामा आज हम बात करेंगे पैनिक अटैक के बारे में खराब लाइफस्टाइल की वज़े से लोग इन दिनों कई तरह की समस्य और विमारियों का शिकार होते जा रहे हैं काम के दवाब और अन्य तनाव की वज़े से मानसिक समस्या भी बेहत अहाम हो चुकी है लकातर बढ़री समस्याओं के बीच आज कल पैनिक अटैक भी काफी तेजी से बढ़ रहा है ये एक ऐसी स्थिती है जो व्यक्ति के मन में मौत का डर बना देती है कभी कभी कुछ लोगों को ये भी लगता है कि वो मरने वाले हैं या उन्हें दिल का दोड़ा भी आने वाला है ऐसी स्थिती में हाला कि पैनिक अटैक पढ़ने पर व्यक्ति को ऐसा एसा एसास होता है कि वो जीवित ही नहीं है ऐसी स्थिती में उन्हें लगता है कि हम मरने ही वाले हैं इससे लिए आपको ऐसी कुछ टिप्स के बारे में आज हम बताएंगे जिसकी वज़े से आप पैनिक अटैक से पीडित व्यक्ति की मदद कर सकते हैं सबसे पहले तो पैनिक अटैक से पीडित व्यक्ति को थोड़ी देर के लिए बाहर लेकर जाएं ये एक ऐसी स्थिती है जिसकी वज़े से आपको काफी दिक्कत होने लगती है इस समस्या से जूजने वाले व्यक्ति की अचानक से दिल की धड़कन तेज हो जाती है पसीना आने लगता है, सास लेने में कटना ही होती है, पेट में एठे, चकर और घुटन जैसा मैसूस होने लगता है इसकी वज़े से अगर आप किसी व्यक्ति को पैनिक अटैक से बचाना चाहते हैं तो डॉक्टर के पास जरूर लेकर जाएं क्योंकि ये आपके जीवन को गंबी रूप से प्रभावित भी कर सकता है अक्सर हमें होने वाली समस्या हमारे खान, पीन, रहन, सेन, जीवन, शैली से जोड़ी हुई होती है पैनिक अटैक भी इनी समस्याँ में से एक है जिसके कई सारे कारण हो सकते हैं इस समस्या के कुछ कारण आम तोर पर कुछ गंबीर भी हो सकते हैं अगर आपके आसपास कोई व्यक्ति पैनिक अटैक का शिकार होते हुए दिख रहा है तो आप इन टिप्स की मदद से उसका हेल्प कर सकते हैं इसके साथ ही सबसे पहले उसे पानी दे पानी से व्यक्ति शान्त होता है और इससे फाइदा भी मिलेगा इसके साथ ही पीडे द्रक्ति से बातचीत करें अगर किसी व्यक्ति को पैनिक अटैक आया है तो उसे बातचीत करें इसके साथ ही उन्हें साथ में बिठाएं और ऐसी जगे पे बिठाएं जहां पर शान्ती हो बात करना और बैटना उनके मन को शान्त कर सकता है जिससे उन्हें पैनिक अटैक वाली स्थिती से बहार निकाला जा सकता है इसके साथ ही आप ग्राउंड टकनीक को भी इस्तमाल कर सकते है इनसान को रिलाक्स फिल किया जा सकता है ऐसी और हेल्थ रे टिप्स के लिए बने रही हमारे चैनल दडग़ी मीडिया के साथ